नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लोकसभा नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस सांसद rahulgandhi इन दिनों देश भर में चर्चाओं का विषय बन चुके हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए एक विरोध का कारण बन चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए rahulgandhi अब वो मोहरा बन चुके हैं कि उन पर आपत्तिजनक टिप्पणियां कर लो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा होने के नाते उनके खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा। और यही सबूत देखने को भी मिल रहा है। rahulgandhi पर आपत्तिजनक टिप्पणी करते हुए भारतीय जनता पार्टी के कई नेता नजर आते हैं, लेकिन ना तो उन्हें पार्टी से बेदखल किया जाता है, ना ही सदस्यता रद्द की जाती है और ना ही भारतीय जनता पार्टी के तहत आला कमान कोई बड़ा एक्शन ले रही है। rahulgandhi को आतंकवादी, rahulgandhi को गोली मारो, rahulgandhi का हाल भी इंदिरा गांधी जैसा होगा, ये तमाम शब्दों का इस्तेमाल हाल ही में भारतीय जनता पार्टी के कई चेहरे करते हुए नजर आए। लेकिन जो चेहरा चर्चाओं में बना है वो चेहरा है रवनीत सिंह बिट्टू का। कांग्रेस नेता rahulgandhi को लेकर दिए गए बयान पर केंद्रीय राज्य मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू के खिलाफ अब FIR दर्ज हो गई है। rahulgandhi ने अमेरिका दौरे पर सिखों को लेकर बयान दिया था, जिस पर रवनीत सिंह बिट्टू ने उन्हें आतंकवादी बता दिया था। इसे लेकर खूब हंगामा हुआ। कर्नाटक में रवनीत सिंह बिट्टू के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है। वहीं केंद्रीय राज्य मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू ने अपने बयान पर माफी मांगने से साफ इनकार कर दिया है। आपको बता दें, कर्नाटक के एक कांग्रेस पदाधिकारी ने केंद्रीय रेल राज्य मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू के खिलाफ FIR दर्ज कराई है। पुलिस अधिकारी ने बताया है कि केंद्रीय राज्य मंत्री के खिलाफ भारतीय न्याय संहिता की धारा 353 यानी कि गलत सूचना के आधार पर बयान देना या अफवाह फैलाना, 192 दंगे कराने के मकसद से भड़काऊ बयान देना, 196 दो समुदायों के बीच में गलतफहमी पैदा करना, ये तमाम धाराओं के तहत मामला दर्ज करवाया गया है। rahulgandhi ने हालिया में अमेरिका दौरे पर एक कार्यक्रम के दौरान अपने एक बयान में कहा था कि लड़ाई इस बात को लेकर है कि क्या भारत में सिख को अपनी पगड़ी या कड़ा पहनने की अनुमति दी जाएगी या वह एक सिख के रूप में गुरुद्वारा जाने में सक्षम होगा। यही लड़ाई सभी धर्मों के लिए है। rahulgandhi के दिए गए इस बयान के बाद rahulgandhi को आतंकवादी, खालिस्तानी तमाम शब्दों के आधार पर संबोधित किया गया। अब रवनीत सिंह बिट्टू माफी मांगने से इनकार कर रहे हैं, लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी अभी भी कोई बड़ा एक्शन लेती हुई नजर आएगी या फिर नहीं, ये देखना अहम होने वाला है।